पीजेपी जानबूश करके घटना होने देती है परसासन अगर चाता तो ये घटना ये रूप नहीं लेती है और जानबूश करके उस इलाके से क्यों ले जाये गया परसासन चाता तो ये घटना कभी नहीं होती पीजेपी जानबूश करके घटना होने देती है बहराईज की घटना बहुत दुखत है और प्रसासन अगर चाहता तो ये घटना ये रूप नहीं लेती क्योंकि जब भी कोई प्रसेशन निकलता है और खासकर रिलिजिस प्रसेशन निकलता है उसके लिए हर इस तरह पे अधिकारी बैठक करते हैं और अधिकारी बैठक करके रूट तै करते हैं क्या कारण था कि रूट ऐसा तै हुआ और क्या कारण था कि जो लाओड स्पीकर और जिस तरह की भाशा का इस्तमाल क्या जा रहा था और जान बूच करके उस इस इलाके से क्यों ले जाये गे हम परसासन चाता तो यह घटना कभी नहीं होती परसासन की वज़े से आज इतनी बड़ी घटना हुई है जहां दोनों पक्षके लोग का बड़ा नुकसान हुआ है और बीजेपी की कोशिस रहती है कि नफरत फैले लोग के समाज में दूरियां बने उसी से राजने तेक मुख्यमंती जी अधिकारियों को खुली छूट दिये हुए है और खुली छूट देने का परणाम यह है कि इतनी बड़ी घटना हो गई क्या सरकार को यह नहीं जानकारी में रहा होगा कि रूट क्या है आप किस तरह के क्या आयोजन में क्या गाएंगे क्या सुनाएंगे यह पहली कस्टोडियल डेथ नहीं है और पुलिस का यह कहना और सरकार का यह कहना कि जुवा खेल लाता अभी दिवाली का तिवार आएगा नजाने कितनी जगे जुवा होगा क्या सरकार सबको मारेगी और फिर अगर कोई जुवा का खेल देख रहा है तो क्या आप उसकी ह पुलिस का काम पूरे उत्तवपतेस में हो रहा है नजाने कितनी जान पुलिस ले चुकी है अमन की मौत के बाद पर पर आया थे लाटी चार्ज उन पर किया गया था सरकार पहले तो गलत काम करती है उनके अधिकारी गलत काम करते है जब जनता उसका बरोध करने आती है तो उनी अधिकारियों से जूटे मुगद में लगवाते है ये भारती जनता पाड़ी का काम करने का तरीका है विपखष को डराने का तरीका है जनता को डराने का ये तरीक का है कि पहले तो वो गलत काम खुद करते हैं और जब जनता उसका बरोध करती है कोई बरोध करेगा तो उस पर जूटे मुगत में प्रिसासे से लगवाते हैं